Hello hi guys, welcome back to our own academy abhiacademy. दोस्तों, संविधान की mool vidhi के कुछ क्वेश्चन स्टार्ट किए थे हमने टारगेट 1100 के लिए, तो उन्हीं को आगे बढ़ाते हैं। तो तीसरी क्लास में आपका स्वागत है। स्टार्ट कर लेते हैं जल्दी से आज के क्वेश्चंस को। तो पहला क्वेश्चन है, हमारे संविधान के किस भाग में त्रिस्तरीय पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है? ऑप्शंस हैं भाग 9 में, भाग 10 में, भाग 11 में या भाग 12 में। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भाग 9 में। तो संविधान का जो भाग 9 है उसमें त्रिस्तरीय पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? आत्मा की बात कर रहा है, सोल ऑफ द constitution. तो क्या है? मूल अधिकार हैं, राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं, उद्देशिका है या संवैधानिक उपचारों का अधिकार है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो आपको अच्छे से पता ही होगा, संविधान की जो उद्देशिका या प्रस्तावना है उसी को संविधान की आत्मा कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की उद्देशिका को किसने राजनैतिक जन्मपत्री कहा? उद्देशिका या प्रस्तावना को राजनैतिक जन्मपत्री किसने कहा, इसकी बात पूछ रहा है। ऑप्शन है महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल या के एम मुंशी। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर, जी हाँ बिल्कुल सही बताया है आपने, ऑप्शन नंबर डी यानी कि के एम मुंशी। ठीक है फ्रेंड्स, और इस क्वेश्चन को इसी प्रकार के और भी क्वेश्चंस हैं, लेकिन इस क्लास में, इस वीडियो में इस वाले क्वेश्चन, इस वाले क्वेश्चन को मैं कहूँगा कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है, इस बार एक्सपेक्टेड है कि एग्जाम में आएगा ही आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको अच्छे से याद रखेंगे। के एम मुंशी ने कहा था कि भारतीय संविधान की जो उद्देशिका है वो राजनीतिक जन्मपत्री है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस प्रकार से आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को एक पवित्र दस्तावेज किसने कहा? पवित्र दस्तावेज, तो ऑप्शंस हैं बी आर अंबेडकर, महात्मा गांधी, दीनदयाल उपाध्याय या मोहम्मद अली जिन्ना। तो सही जवाब हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए यानी कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर। ठीक है फ्रेंड्स, जो कि संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष भी थे और उन्होंने ही, बी आर अंबेडकर ने ही संविधान को लेखनीबद्ध किया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो देख लें जरा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान का भाग 16 किससे संबंधित है? भाग 16 की बात कर रहा है, तो भाई ऑप्शंस हैं प्रशासनिक अधिकरण से, अखिल भारतीय सेवाओं से, वित्त आयोग से या कुछ वर्गों के विशेष उपबंध से। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि कुछ वर्गों के विशेष उपबंध से संबंधित है भारतीय संविधान का भाग 16। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में भूमि सुधार का विषय किस सूची में वर्णित है? भूमि सुधार का, भूमि से संबंधित जो भी सुधार होते हैं या जो भी उसमें प्रक्रियाएं होती हैं वो किस भाग में या किस सूची में आती हैं, सूची की बात कर रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑप्शंस हैं संघ सूची में, समवर्ती सूची में, राज्य सूची में या प्रस्तावना सूची में। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि राज्य सूची में। राज्य सूची का ही विषय है जो हमारे पास हाँ, जो हमारे पास भूमि सुधार का विषय है वो राज्य सूची का ही विषय है, राज्य सूची के अंतर्गत ही आता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो सही जवाब हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि राज्य सूची। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? ऑप्शन है नगरपालिका से, पंचायती राज से, केंद्र राज्य संबंध से या भ्रष्टाचार निवारण से। तो देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। दोस्तों इसको करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि ये जो क्वेश्चंस मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं, आपको पता ही होगा कि हमने टारगेट फिक्स किया हुआ है 1100 क्वेश्चंस का, हिंदी साहित्य और व्याकरण के भी और भारतीय संविधान की mool vidhi के भी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जब हम एग्जाम तक इतने सारे क्वेश्चंस को लर्न कर लेंगे अच्छे से, तो हमारे एग्जाम में एक भी क्वेश्चन मुश्किल है कि छूट जाए। ठीक है फ्रेंड्स, सारे ही क्वेश्चन बड़े ही मज़े के साथ हो जाने वाले हैं। ठीक है, लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये है कि जो भी मैं आपको क्वेश्चन ये बता रहा हूँ, एटलीस्ट इन क्वेश्चंस को आप अच्छे से तैयार कर लें, अच्छे से प्रिपेयर कर लें। चाहें तो आप इस वीडियो को बार बार देख लें, कम से कम अगर तीन बार भी, तीन क्या मैं कहता हूँ कि दो बार भी, या फिर सिर्फ एक बार भी अच्छे से देख लेंगे तो काफ़ी बढ़िया तरीके से लर्न आपको ये हो जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इसके अलावा आप इनको कॉपी में लिख सकते हैं, जिस कॉपी में भी आप अपने नोट्स बना रहे होंगे उसमें आप इन क्वेश्चंस को मेंटेन कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये काफ़ी अच्छा रहेगा आपके एग्जाम के लिए। ठीक है, तो क्वेश्चन था हमारे पास कि संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो ऑप्शन है हमारे पास नगरपालिका से, पंचायती राज से, केंद्र राज्य संबंध से या भ्रष्टाचार निवारण से। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पंचायती राज से। ग्यारहवीं अनुसूची जो होती है वो पंचायती राज से संबंधित होती है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस केस के फैसले में सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम घोषित किया कि भाई उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं है? ऑप्शन है Berubari case, Sajjan Singh case, Golaknath case या केशवानंद भारती केस। दोस्तों इस प्रकार के जो अलग अलग केसेस होते हैं जो फेमस होते हैं संविधान में, जिनके बाद संशोधन किए जाते हैं, इनको अच्छे से पकड़ लेना ज़रूरी है, इनके कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझना ज़रूरी है, क्योंकि एग्जाम्स में इनसे रिलेटेड एक ना एक क्वेश्चन तो पूछा ही जाता है। तो हमने एक्सपेक्ट किया है इस वाले क्वेश्चन को। ठीक है फ्रेंड्स, जिसमें कहा कि भाई उद्देशिका या प्रस्तावना भारतीय संविधान का अंग नहीं है। ठीक है, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बेरूबारी केस। ठीक है फ्रेंड्स, बेरूबारी केस था ये, इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं क्या था। तो बेरूबारी यूनियन वाद 1960 में हुआ था। इसने सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया इसके बाद कि जहां संविधान की भाषा संदिग्ध हो वहां प्रस्तावना विविध निर्वाचन में सहायता करती है, तथा इसके फैसले के उपरांत सुप्रीम कोर्ट ने यह घोषित किया कि उद्देशिका संविधान का अंग नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस प्रकार से आपको इसका जो जो भी इसकी थ्योरी है या जो भी इसकी डिटेल है वो याद रख लेनी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, राज्य के नीति निर्देशक तत्व संविधान के अध्याय चार में निहित हैं। ऑप्शंस हैं अनुच्छेद बावन से इकसठ तक, अनुच्छेद बताने हैं हमें तो बावन से इकसठ तक, या अनुच्छेद पच्चीस से पैंतीस तक, छत्तीस से इक्यावन तक, या अठारह से चौबीस तक। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा, नीति निर्देशक तत्वों की बात कर रहा है तो नीति निर्देशक तत्व जो होते हैं अध्याय चार में तो आते हैं, और अध्याय चार में जो अनुच्छेद होते हैं वो होते हैं हमारे पास अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन में कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा कर है जिसकी वसूली सिर्फ राज्य कर सकता है, अन्य कोई नहीं कर सकता। ऑप्शंस हैं व्यक्तियों व कंपनियों की संपत्ति के पूंजीगत मूल्य पर कर, सीमा शुल्क या आयकर पर अधिभार या भूमि राजस्व। तो इसका सही जवाब हो जाएगा भूमि राजस्व। ठीक है फ्रेंड्स, जो कि तहसील द्वारा लिया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका सही जवाब हो जाएगा भूमि राजस्व, जो कि राज्य सरकार या राज्य कर कहलाता है। ठीक है, तो इस प्रकार के जो क्वेश्चन हैं वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। इसी प्रकार से आप इनको अच्छे से लर्न कर लीजिए। अब दोस्तों लास्ट में मैं आपको दो क्वेश्चंस देना चाहता हूं जिसके जवाब मैं एक्सपेक्ट करता हूं आपसे कि आप इनके जवाब कमेंट में ज़रूर देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, और मुझे पूरा विश्वास है कि आप इनके जवाब कमेंट्स में ज़रूर दें। ठीक है फ्रेंड्स, और इसके साथ साथ जो पिछली वीडियोज़ हैं उनके भी जवाब आप कमेंट्स में देना ना भूलें। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास जिसका जवाब आपको देना है, नौ दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक संविधान सभा गृह में हुई, जिसे अब कहा जाता है। भाई पहली बैठक जो हुई थी उस गृह को उस समय पर संविधान सभा सभागृह कहा गया, लेकिन उस कक्ष को या उस स्थान को अब क्या कहा जाता है ये पूछ रहा है। ऑप्शंस हैं राज्यसभा कक्ष या संसद भवन का केंद्रीय कक्ष या पुस्तकालय भवन या लोकसभा कक्ष। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। सेकंड क्वेश्चन है, भारत के संविधान को 1946 में कैबिनेट मिशन योजना के तहत गठित एक संविधान सभा द्वारा गठित किया गया था। इस संविधान सभा में समितियां थीं, तो प्रारंभ में कितनी समितियां थीं ये पूछ रहा है इस सभा में। तो ऑप्शन हैं हमारे पास दस समितियां, सात समितियां, तेरह समितियां या पंद्रह समितियां। तो इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसके साथ साथ कमेंट में ये भी बताना है कि आपको ये क्वेश्चंस कैसे लगे, वीडियो कैसी लगी। ठीक है फ्रेंड्स, और इसके अलावा हिंदी और संविधान की mool vidhi के अलावा आपको और क्या-क्या सब्जेक्ट्स चाहिए जिनके इसी प्रकार के जो प्रीवियस एग्जाम्स से निकाले हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको चाहिए, तो आप इस प्रकार से डिमांड कर सकते हैं, उसकी भी पूर्ति आपकी यहाँ पर की जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसी के साथ मैं अभिषेक कुमार लेता हूँ आपसे विदा और उम्मीद करता हूँ कि आप यदि नए हैं तो हमारे इस चैनल को abhiacademy को जल्दी से सब्सक्राइब करेंगे, और ये भी उम्मीद करता हूँ कि आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएंगे। और दोस्तों प्लीज़ यार मेरे इस चैनल को सब शेयर कर दो, इस वीडियो को शेयर कर दो, ताकि आपके साथ साथ जो आपके फ्रेंड्स हैं वो भी फ़ायदा उठा सकें। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं आपसे अगली क्लास के साथ।